Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं DSSSB Delhi subordinate service selection board का। अगर आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर रहे थे वेरियस पोस्ट में से किसी भी पोस्ट के लिए और आपको फॉर्म अप्लाई करने के बाद पता चल रहा है कि आपका जो फॉर्म होता है वो आपका मिस्टेक हो गया है, मिस्टेक फॉर्म को आपको कैसे करेक्शन, एडिट या मॉडिफाई करना है, संशोधन कैसे करना है, इस वीडियो के माध्यम से आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके हैं तो कैसे करेक्शन करेंगे, फॉर्म को फाइनली सबमिट नहीं किया है तो कैसे फॉर्म को करेक्शन करेंगे, रजिस्ट्रेशन जानकारी आपको कैसे एडिट करना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे थे, जैसे कि आपका जूनियर असिस्टेंट के लिए, लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए, स्टेनोग्राफर के लिए, ग्रेड फोर या ग्रेड टू या ग्रेड थ्री जिसके लिए भी अप्लाई कर रहे थे, असिस्टेंट यहाँ पे टीचर के लिए, असिस्टेंट टीचर नर्सरी के लिए, पोस्ट ग्रेजुएशन टीचर के लिए या सिलेक्शन ऑफिसर के लिए, किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे थे, आपका जो करेक्शन या एडिट का जो प्रोसेस होता है वो आपका सेम रहने वाला है। तो आपको इस वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करना है ताकि आप आसानी से फॉर्म को करेक्शन या एडिट कर पाएंगे। साथ ही वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। फॉर्म को करेक्शन या एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको इसका ऑनलाइन अप्लाई का जो पोर्टल होता है या पेज होता है, इस पेज में आपको आ जाना है। Then देखिएगा इस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा क्लिक टू साइन इन। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक टू साइन इन में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे इसमें आप क्लिक टू साइन इन में क्लिक करेंगे then यहाँ पे आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो जानकारी आपने फिल किया है वो जानकारी को आपको यहाँ पे फिल करना होगा। तो बेसिक से जानकारी है, सबसे पहले डीओबी आपको सेलेक्ट करना है, date, month and year select करना है, टेंथ का रोल नंबर देंगे, पासिंग ईयर फिल कर देना है, पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है वो पासवर्ड फिल करेंगे। Then आपको ये कैप्चा कोड मिल जाता है, यहाँ पे आपको फिल करके साइन इन कर लेना है। पासवर्ड अगर आपको मालूम नहीं है तो आप यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं, फॉरगेट पासवर्ड का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसका जो डैशबोर्ड होता है, जैसे इसमें आप लॉगिन हो जाते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा apply for new application. Second में आप देखेंगे तो एडिट पर्सनल डिटेल, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा अपलोड, यहाँ पे photograph, qualification, experience, submit application form यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आप स्टेटस वगैरह चेक कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका पर्सनल डिटेल में अगर आपका किसी प्रकार का जानकारी एडिट या करेक्शन करना है तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे एडिट पर्सनल डिटेल में आपको क्लिक करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपने फॉर्म को अप्लाई कर दिया है तो आपका जो फॉर्म होता है यहाँ पे आपका एडिट नहीं होगा। इसके लिए आपको यहाँ पे दूसरा जो ऑप्शन होता है उससे आपको यहाँ पे एडिट करना होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपको पर्सनल डिटेल अगर आपको एडिट करना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा एडिट पर्सनल डिटेल। तो सिंपल यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे एडिट पर्सनल डिटेल में यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसके बाद आप किस पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे थे वो पोस्ट आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि यहाँ पे मैंने फॉर्म अप्लाई कर रहा था पोस्ट ग्रेजुएशन टीचर के लिए, तो यहाँ पे मैं पोस्ट ग्रेजुएशन जो टीचर होता है वो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा। Then यहाँ पे आपको एडिट एप्लीकेशन का एक आपको यहाँ पे बटन देखने को मिल जाएगा। फॉर्म को एडिट या करेक्शन करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे एडिट एप्लीकेशन में आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अप्लाई में आप जैसे क्लिक करते हैं, इसके बाद जो भी यहाँ पे आपका शो होता है वो ऑप्शन आपको यहाँ पे फिर से खुल के आ जाएगा। जैसे आप यहाँ पे एडिट पर्सनल डिटेल में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे कि अगर आपका एड्रेस गलत हुआ है तो एड्रेस आप यहाँ पे सही कर सकते हैं। आपका परमानेंट एड्रेस अगर आपका गलत हुआ है तो यहाँ पे आप सही कर सकते हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको फिर से क्या करना होगा, डिक्लेयर करना होगा इस वाले बॉक्स में। Then यहाँ पे आपको अपडेट एंड नेक्स्ट में आपको करना क्या होगा, क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको अपडेट में क्लिक करना जरूरी है। अगर आपको कोई भी जानकारी एडिट करना है तो आप यहाँ पे अपडेट में क्लिक करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका जैसे कैटेगरी अगर आपको यहाँ पे चेंज करना है तो आप यहाँ पे कैटेगरी का ऑप्शन जो रहता है वो आपको मिल जाएगा। जो भी आपका कैटेगरी रहेगा वो आप कैटेगरी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आप सब कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो इनमें से आपका जो कैटेगरी होता है सब कैटेगरी में वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे जो कैटेगरी है वो आपका यहाँ पे जनरल है तो आप यहाँ पे जनरल सेलेक्ट करेंगे। कैटेगरी सब कैटेगरी है तो आप एक सब कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो आपको इसको ब्लैंक छोड़ना है। Then यहाँ पे आपको अपडेट एंड नेक्स्ट में आपको क्लिक कर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो डाटा होता है अपडेटेड का जो मैसेज होता है वो आपको यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा। Then यहाँ पे आपको ओके में आप क्लिक कर देंगे। ओके में आप जैसे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप होता है, जैसे अगर आपको फ़ोटो वगैरह चेंज करना है तो यहाँ से आप फ़ोटो वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मेरा फ़ोटो और सिग्नेचर होता है मेरा यहाँ पे सारा कुछ सही है। तो मैं आप लोगों को बताने के लिए यहाँ पे जो फ़ोटो होता है ये मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ। जैसे कि मुझे यहाँ पे फ़ोटो चेंज करना है तो यहाँ पे चूज़ फाइल में क्लिक करूँगा, फाइल को सेलेक्ट करके यहाँ पे मैं चेंज, यहाँ पे आप जैसे फोटो को सेलेक्ट कर लेते हैं then यहाँ पे अपलोड में क्लिक कर देते हैं तो आपका जो फोटो होता है वो आपका कुछ इस टाइप से यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है, then यहाँ पे आपका नेक्स्ट जो ऑप्शन होता है यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप चाहेंगे तो आप जो भी जानकारी एडिट करना है उसमें ही जाके आप एडिट कर सकते हैं। इसके लिए सिंपली आप यहाँ पे ऊपर की ओर आएंगे। जैसे अगर आपको एडिट करना है पर्सनल डिटेल तो आप यहाँ पे पर्सनल डिटेल एडिट कर सकते हैं। फोटो सिग्नेचर एडिट करना है तो आप यहाँ पे फोटो सिग्नेचर जाके एडिट कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस में अगर आपको एडिट करना है तो यहाँ से जाकर कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप आएगा वो आपका क्वालिफिकेशन का रहेगा। तो क्वालिफिकेशन जानकारी आपका जो भी एडिट करना है वो आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे अपडेट एंड नेक्स्ट में आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आपका जो भी डाटा होता है, जैसे कि आपका क्वालिफिकेशन होता है, वो आप यहाँ पे अपडेट या चेंज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन डिटेल अगर आपको एडिट करना है तो इसके लिए आपको फिर से क्या करना होगा, डिपार्टमेंट यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। तो आपका जो भी डिपार्टमेंट होगा वो डिपार्टमेंट आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सबसे पहले पूछा गया है अगर आपके पास मास्टर डिग्री है, साथ में आपके पास बीएड है, तो आप यहाँ पे पहले वाला जो ऑप्शन होता है यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आपका पीएचडी है और आपके साथ में यहाँ पे मास्टर डिग्री है तो आप यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपका जो भी डिपार्टमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका जो क्वालिफिकेशन होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि अगर आपके पास मास्टर डिग्री है साथ में आपके पास बीएड है तो पहले वाला ऑप्शन में आपको क्या करना है, सेलेक्ट करना है। Then यहाँ पे आपका जो क्वालिफिकेशन होता है जो आप एडिट करना चाहते हैं वो आपको जानकारी फिर से क्या करना होगा, फिल करना होगा। ये जानकारी आपका यहाँ पे फिलअप नहीं मिलेगा, आपको यहाँ पे फिल करना होगा फिर से जानकारी। Then यहाँ पे आपको डिक्लेयर करना होगा किसी प्रकार का एक्सपीरियंस है, अगर आपके लिए यहाँ पे रिक्वायर्ड है एक्सपीरियंस तो आपको यहाँ पे टिक करना होगा येस में। अगर आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, मैंडेटरी आपका नहीं है, तो आप यहाँ पे नो में क्लिक करके डाटा को यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे डाटा एंटर करते हैं इसके बाद आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पे सबमिट करना होगा जानकारी। जो भी जानकारी आप यहाँ पे सबमिट करेंगे इसके बाद आपका जो नेक्स्ट का जो बटन होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप क्वालिफिकेशन डिटेल जैसे एडिट कर लेते हैं, इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, फाइनली सबमिट कर देना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पे फाइनली सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म में आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो वो पोस्ट आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। Then यहाँ पे आपको सबमिट में क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप सबमिट में क्लिक करेंगे आपका जो प्रीव्यू का जो सेक्शन होता है वो आपका खुल के आ जाएगा। प्रीव्यू को अच्छे से चेक करना है, इसके बाद ही आपको फाइनली सबमिट करना है। अगर एक बार आप यहाँ पे फाइनली सबमिट कर देते हैं इसके बाद आपको करेक्शन या एडिट करने का कोई भी मौका आपको नहीं दिया जाएगा। इसीलिए आपको ध्यानपूर्वक क्या करना है, आपको फॉर्म को सही तरह से चेक करना है। यहाँ पे आपको इसके बाद ही क्या करना है, प्रीव्यू देखने के बाद ही आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका प्रीव्यू का जो सेक्शन होता है यहाँ पे भी आपको एडिट करने का जो ऑप्शन होता है वो आपको मिल जाता है। जैसे अगर आपको पर्सनल डिटेल एडिट करना है, फोटो सिग्नेचर एडिट करना है या क्वालिफिकेशन, आपको सबसे पहले यहाँ पे आपको चेक करना है। Then यहाँ पे डिक्लेयर बॉक्स मिल जाता है, डिक्लेयर करना है। इसके बाद ही आपको क्या करना है, आपको फाइनली सबमिट कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त किसी भी प्रकार का जानकारी अगर आपने मिस्टेक कर दिया है, उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना होगा, अपडेट रजिस्ट्रेशन डिटेल में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जो भी जानकारी होता है रजिस्ट्रेशन का वो आप यहाँ पे अपडेट या एडिट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन जानकारी एडिट या करेक्शन करना है तो इसके लिए आप सिंपली अपडेट रजिस्ट्रेशन डिटेल में क्या करना होगा, सबसे पहले क्लिक करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे भी आपका कंडीशन रहने वाला है। अगर आप फॉर्म को एक बार करेक्शन करते हैं तो आपका करेक्शन हो जाएगा। अगर आप मल्टीपल बार करेक्शन करना चाहेंगे तो आपका जो करेक्शन होता है वो आपका नहीं होगा रजिस्ट्रेशन में भी। अगर आप फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और एडिट करना चाहेंगे, नाम पिताजी का नाम हो गया, माताजी का नाम हो गया, मेल फीमेल में अगर आप यहाँ पे चेंज करना चाहेंगे तो आप फर्स्ट टाइम अगर आप एडिट कर रहे हैं फर्स्ट टाइम, तो आपका जो होता है ये जानकारी एडिट हो जाएगा। कुछ इस टाइप से आपको मॉडिफाई का एक आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अगर आपको नाम एडिट करना है तो आप यहाँ पे नाम के बगल में आपको एडिट का एक आपको या मॉडिफाई का जो लिंक होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। उसमें आप क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पे जानकारी को एडिट कर पाएंगे। अभी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक बार रजिस्ट्रेशन जो जानकारी होता है वो मैंने यहाँ पे एडिट कर दिया है। इसके कारण यहाँ पे केवल ही केवल यहाँ पे नंबर और मेल आईडी का यहाँ पे एडिट करने का या मॉडिफाई करने का जो ऑप्शन होता है वो यहाँ पे मेरा शो हो रहा है।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका एडिट या करेक्शन का आपका यहाँ पे ऑप्शन अगर आपका शो नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन किन किन कैंडिडेट को करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं लॉग आउट हो जाता हूँ और रजिस्ट्रेशन का जो पेज होता है इसमें मैं चला जाता हूँ। यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा ताकि आप लोगों को आसानी होगा। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ये जानना जरूरी है कि आपका जो फॉर्म होता है अगर आपने फाइनली सबमिट कर दिया है तो आपका फॉर्म एडिट या करेक्शन होगा या नहीं होगा। तो यहाँ इसके लिए भी मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन होता है यहाँ पे मैंने डाउनलोड कर रखा है। इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन होता है इसका अगर आप यहाँ पे उन्नीस नंबर का जो पेज होता है यहाँ पे आएंगे तो आपको यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया है। एक बार अगर आप फॉर्म को फाइनली सबमिट कर देते हैं तो आप कोई भी जानकारी को एडिट या करेक्शन आप यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्लियरली यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। आपको यहाँ पे करेक्शन या एडिट करने के लिए कोई भी आपको चांस नहीं दिया जाएगा। अगर आप यहाँ पे एक बार फॉर्म को फाइनली सबमिट कर देते हैं, एक बार आप यहाँ पे फाइनली सबमिट कर देते हैं, इसके बाद आपको यहाँ पे करेक्शन करने के लिए कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। इसीलिए आपको करना क्या है, अगर आपका रजिस्ट्रेशन जानकारी में किसी भी प्रकार का मिस्टेक हुआ है तो इसके लिए आपको करना क्या है, बेझिझक आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई कर देना है। न्यू फॉर्म कैसे अप्लाई करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, इसका ऑनलाइन अप्लाई का जो पोर्टल होता है, ये पेज होता है, इसमें आ जाना है। Then यहाँ पे आपको क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन में यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे वही कैंडिडेट न्यू फॉर्म अप्लाई करेंगे जिनका यहाँ पे बेसिक से जो जानकारी होता है वो आपका मिस्टेक हुआ होगा। जैसे कि अगर आपका मैट्रिकुलेशन में जो भी आपका जानकारी होता है वो अगर आपका मिस्टेक हुआ है तो आप न्यू फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपका नाम मिस्टेक हुआ है, पिताजी का नाम मिस्टेक हुआ है, माताजी का नाम मिस्टेक हुआ है, जेंडर में मिस्टेक हुआ है, इनमें अगर आपका मिस्टेक हुआ है तो आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई कर देना है। कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम आपका नहीं होने वाला है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको चेंज क्या करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको चेंज करना है, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर चेंज करना है और आपको मेल आईडी क्या करना है, चेंज कर देना है। और अगर आपके पास यहाँ पे आधार कार्ड के अलावा कोई भी और आईडी कार्ड है, जैसे स्कूल आईडी कार्ड है या कोई other driving licence, PAN card, कोई अदर कार्ड है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको नो में क्लिक करके आपको पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस या अदर जो होता है वो आपको कार्ड सेलेक्ट करके आपको फिर से फॉर्म अप्लाई कर देना है। आधार कार्ड से अगर एक बार आप फॉर्म को अप्लाई किए होंगे तो आपका दोबारा अप्लाई नहीं होगा। इसीलिए आपको क्या करना है, आईडी को चेंज करना है। Then यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम होगा या नहीं होगा, बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे क्वेश्चन होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका मैट्रिकुलेशन में जो भी जानकारी आपने फिल किया है वो जानकारी अगर आपका मिस्टेक है तभी आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई करना है। अगर आपका मैट्रिकुलेशन में जो भी जानकारी अगर है वो अगर आपका मिस्टेक नहीं है तो आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है, नहीं तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा, डुप्लीकेट डाटा आ जाएगा। फिर आपका क्या होगा, यहाँ पे सेम सेम नाम से आपका एक ही वेबसाइट में आपका सेम सेम नाम से दो कैंडिडेट नहीं हो सकते हैं, आपका क्या होगा, फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसीलिए आपको सेम सेम डाटा क्या करना है, नहीं एंटर करना है। जैसे कि मैंने बताया है मैट्रिकुलेशन में जो जानकारी अगर आपका मिस्टेक है वो जानकारी अगर आपका मिस्टेक है तो न्यू फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन करके। तो इस प्रकार जानकारी है। I hope आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे।
आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएंगे।